हेलो एव्रीवन वेल्कम बैक टु दे समाजी गुरु चैनल आज हम करने चाहरे हैं क्लास फिफ्थ के इंग्लिश का मॉडल टेस्ट पेपर जो की प्री बोर्ड बोर्ड एक्जाम दोनों के लिए ही इंपोर्टेंट है ठीक है तो आइए पेपर जो है वो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो है वो हम देख लेते हैं कि हमारा पेपर जो है वो कितने मार्क्स का होने वाला है तो हमारा पेपर जो है वो 80 मार्क्स का होगा और हमें टाइमिंग जो है वो तीन घंटे की दी जाएगी ठीक है तो ताइमिंग जो है वो तीन घंटे की दी जाएगी हमें ठी तो यहां पर सोन्य एक 6 साल की लड़की है जो कि अपने घर के बैक्याड पर खेल रही थी उसको एक बटरफ्लाय दिखाई देती है उसे पकड़ने की कुशिच करते पर पकड नहीं पाती और जिससे वो निराश हो जाती है तो सोन्य प्लेंग तो सोन्य कहां खेल रही थी इन दे बैक्यार्ड तो सी ऑप्षिन करेक्ट है नciones करके किती तो संय कीं कर रही मुझी प्रजा सथा का वो प्रणा जो है इसा को नहीं गूता पटकोशिष कर रही थिद हूं यहां पर she word जो है वो किसके लिए इस्तमाल हुआ है mother, sonya, butterfly या इन सब के लिए तो sonya जो है वो नहीं पकड पा रहे थे तो sonya के लिए word जो है वो इस्तमाल किया गया है next question है choose the opposite of clean clean मतलब साफ का opposite है यानि कि जो उल्टा होगा वो क्या होगा dirty next है choose the name of a bird hidden in the grid तो इसके अंदर जो word छुपा हुआ है जो की एक bird है वो क्या है crow ठीक है तो crow जो है इसका answer है choose the odd one out telephone से हम बात कर सकते है connect कर सकते है basically एक दूसरे से है internet के थुरू हम connect कर सकते है जैसे whatsapp call वगेरा है newspaper से भी जो है वो editor हो गया है या जो मतलब publisher होता है वो लोगों से connect होता है बड़ कीबोर्ड जो है वो अलग है तो या फिर हम कह सकते है यह सारे जो है means of communication है बड़ कीबोर्ड नहीं है ठीक है अगला question है choose the silent letter in the word wrinkled wrinkled में silent word coins है बोलके देखो wrinkled डबली तो sound ही नहीं आया है रो का भी sound आया कर का भी sound आया ठीक है न का भी sound आया तो डबली जो है वो silent है ठीक है अगला question है choose the incorrect pair कौन सा pair correct नहीं है cat किटल नहीं पे बेसिकली जो उनके babies है उनका नाम साथ में दिया हुए dog का पपी ठीक है pig का किट जो है वो नहीं होता cow का काफ जो है वो भी correct है तो incorrect pair जो है वो c option है ठीक है other question है choose incorrect statement इसमें से incorrect statement चूज करना है I cook tasty food ठीक है he cook tasty food जो ही जो है वो singular है singular के साथ जो वर्ब होता है उसमें S या E S लगता है ठीक है तो यह जो B statement है वो गलत है सही क्या होना था he cooks tasty food ठीक है अगला जो question है वो है choose the correct option for proper noun तो proper noun से पहले बच्छों समझ लो होता क्या है proper noun होता है proper noun होता है किसी भी चीज का नाम और basically यह capital letter से start होता है ठीक है तो मार्च जय हो महने का नाम है तो मार्च जय हो क्या होगी आपका proper noun ठीक है जुमेकर तो कोई भी हो सकता है woman भी कोई हो सकते shop भी कोई हो सकता है ठीक है बड़ मार्च जय हो fix month है यह किसी चीज का एक fix noun है ठीक है अगला question है वो है choose the correct option yesterday I saw some frog frogs ठीक है yesterday I saw some frog दैश वर जंपिंग नियर दापॉंड तो मतलग कि मैंने कल कुछ मैंने काफी सार इसने मेंडग देखे जो कि पूद रहे थे ठीक है पॉंड के पास वो पूद रहे थे तो काफी सारे हैं तो देवर जो है वो स्तमाल किया जाएगा ठीक है अगला हो गया question 18 choose the correct option इसमें से correct option जो है वो चूज करना है dash your sun is very hot and bright today तो sun जो है वो इसके साथ वो क्या लगता है दर लगता है article ठीक है क्योंकि यह universe में जो है वो एक है next आ जाता है choose the correct statement इसमें से correct statement जो है वो चूज करना है cruel was very cohen यह sentence सही नहीं है ठीक है was very cruel cohen यह भी सही नहीं है cohen was very cruel ठीक है वो बहुत जादा जो है वो cruel था cohen was very cruel यह भी sentence जो है वो नहीं बना ठीक है तो c option जो है वो correct है next is choose the correct option इसमें से correct option जो है वो चूज करना है she is dash than my mother तो बच्चो दैन हा गया ठीक है तो यहां पर मतलग comparative degree का इस्तमाल किया जाएगा तो old जो है वो positive degree है older जो है वो comparative है और oldest जो है वो superlative degree है तो अगर the होता तो oldest आ जाता बट यहां पर अभी be option जो है वो correct है आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी videos पसंद आती है हमारी videos आपके लिए किसी भी तरीके से helpful है तो चैनल को फटाफर से subscribe कर दो को कि यहां पर इस तरीके का helpful content upload होता रहता है और चैनल को like करना बिलकुल भी मत भूलना इससे हमें motivation मिलता है तो section D जो है वो start करती है इसमें आपको बोला गया है कि कि किसी भी चार question के answer करने है भाई भाई नंबर का एक question है तो total 10 नंबर का question number 21 है which was not an ordinary year को अंसा साधारन साल नहीं था question है वो a glimpse from history से लिया गया है तो 1857 का year जो है वो साधारन साल जो है वो नहीं था next है who had the shoemaker shoemaker की help जो है वो किस ने की तो two little ifs have the shoemaker तो दो जो छोटे ifs थे उन्होंने जो है वो shoemaker की help की next question है what is needed to open an account account खुलने के लिए किस चीज की जरुद होती है तो identity proof जैसे की अधार कार्ड और हमारा जो latest photograph है उसकी जरुद जो है वो हमें पढ़ती है ठीक है अगला question है who was in charge of the town town का in charge जो है वो कौन था Mr. Cohen child and grandma's chapter से लिया गया है who are alike कौन जो थे वो एक जैसे थे तो grandmother और child जो है दोनों एक जैसे थे ठीक है next जो है वो question आपसे पूछा गया है who like the tall building जो मतलब की tall building है वो किसे पसंद थी पालापूर ठीक है इसके बाद जो है वो आपसे बूछा गया है कि five birds का नाम बताओ तो आपको जो भी birds के नाम पता है वो आप अपने तरह से लिखते ना हमने यहांपा फिलाल जो मचों को जल्दी याद हो जाए ऐसे कुछ जो है वो birds लिए है तो इसमें जो है वो हमने जो है वो statement जो है बनानी है तो हमने लिखा तब woman is selling clothes for Christmas Christmas के लिए यह कपड़े बेच रही है ठीक है और जो कपड़े है वो बहुत ही सादा colorful है अपने लिख सकते हो कि they are talking to each other वो एक उसे से बाते कर रहे है ठीक है तो next question है वो है फिलब का आपको options दिये गए है और my favorite game का यह आपको जो है वो कुछ lines दी गई है उसको आपने फिल करना है I am very good at तो मैं किस चीज में जो है वो अच्छी हूँ तो मैंने लिख दिया games ठीक है I am very good at games football is my dash game football is my favorite game ठीक है तो यहां पर लिख देते हैं favorite game I play football with mine मैं football किसके साथ केज़ती हूँ अपनी friends के साथ यहां पर हमने लिख दिया friends we are dash team members तो कितने team members है we are 11 team members ठीक है तो यहां पर हमने जो है वो 11 लिख दिया I am the dash of my team मैं जो है अपने team का captain हूँ ठीक है तो यहां पर मैंने captain लिख दिया तो paper बच्चों बहुत ही साफ सुतरी handwriting में करना है क्योंकि 10 number आपको आपके handwriting के दिये जाएंगे ठीक है तो यहां पर यह video खत्म हो जाती है in case आपको कोई भी doubt है या किसी और subject का question paper चाहिए या इसी से regarding और simple paper चाहिए तो आप मुझे comment करें thank you very much बच्चों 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 लग्चों जाएंगे तो प्रफ़ टीक है